इस समय रूस का और यूक्रेन का युद्ध हुआ, बांग्लादेश में भी घरेलू हिंसा हुई, ईरान में भी वहाँ पर एक घटनाक्रम हुआ इजराइल के साथ। क्या लगता है कि इसके पीछे प्राकृतिक कारण क्या हो सकता है, नक्षत्रों का क्या प्रभाव हो सकता है और क्यों ऐसा हो रहा है?
इसके पीछे एक ज्योतिष शास्त्र का योग छुपा हुआ है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कई वर्षों बाद इस वर्ष आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में विश्वघस्र योग नामक पक्ष आ रहा है। क्या कहा है कि पक्षस्य मध्ये द्वितिथि पतेताम तदा भवेत् रौरवकाल योगः, कि पक्ष के मध्य में दो तिथियों का क्षय हो जाए उसे रौरव यानी भयानक काल योग के नाम से जाना जाता है। अब दो तिथि का क्षय कैसे होगा कि एक पक्ष में पंद्रह दिन होते हैं। अब उसमें अगर एक तिथि का क्षय होता है, कैसे क्षय होता है कि सूर्योदय के समय जो तिथि है उस तिथि का अगर सूर्योदय से संबंध ना हो तो उस तिथि का क्षय हो जाता है और उसके आगे वाली जो तिथि होती है उसको लिया जाता है। जैसे कि आज अगर सप्तमी है और कल सूर्योदय के समय अष्टमी तिथि का संबंध सूर्योदय के समय काल से नहीं हुआ तो हम उसको नवमी तिथि मानेंगे, आगे आने वाली तिथि। ऐसे ही अगर पंद्रह दिनों के अंदर दो तिथियों का क्षय हो जाता है तो उसको विश्वघस्र पक्ष माना जाता है और उसको काल योग के नाम से भी जाना जाता है। अब इसका फल क्या है कि त्रयोदश दिने पक्षे तदा संहरते जगत अपि वर्ष सहस्त्रेण काल योगः प्रवर्तते। कि त्रयोदश दिने पक्षे यानी यह तेरह दिन का पक्ष होता है और इसके बाद तदा संहरते जगत, इसके अशुभ प्रभाव के कारण सारे विश्व में, सारे जगत में किसी के मद, किसी भी देश के मन में मनमुटाव होना या आपस में लड़ाई की संभावना बनना या महामारी आना या भूकंप, सुनामी आदि प्राकृतिक कुछ भी ऐसे कष्ट हमें मिलना, ये विश्व के लिए अत्यंत ही घातक एवं भयावह योग है। यह योग आज से कम से कम पाँच हजार वर्ष पूर्व महाभारत के युद्ध के समय बना था और उस योग के बनने से ही महाभारत का युद्ध हुआ था। कई वर्षों बाद इस वर्ष के आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में यह योग बन रहा है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि बांग्लादेश की स्थिति किस प्रकार है, वहाँ के हिंदुओं के लिए क्या किया जा रहा है, यह इस योग के अशुभ प्रभाव हैं जो कि आने वाले समय में और दिखेंगे। यह योग तेईस जून से शुरू होगा एवं पाँच जुलाई को ख़त्म हो जाएगा, जो कि हो चुका है। लेकिन इसके जो अशुभ प्रभाव हैं, इसके जो अशुभ फल हैं, वो इस योग में नहीं, इस योग के कुछ दिन बाद अपितु कुछ महीने के बाद दिखाई देते हैं। जैसे कि बांग्लादेश की स्थिति आप देख रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है, आगे जाकर और भी कुछ इस योग के अशुभ प्रभाव आपको देखने से मिल सकते हैं। लेकिन इस योग के प्रभाव को शांत तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ कम ज़रूर किया जा सकता है। भगवान की नित्य आराधना करें, यज्ञ आदि अनुष्ठान नित्य करें और भगवान का स्मरण सदा करते रहें। भगवान नारायण का स्मरण अवश्य करते रहें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें, क्योंकि भगवान नारायण ही हमारी इस भयावह योग के प्रभाव से रक्षा करेंगे। मैं अपनी वाणी को यहीं विश्राम देता हूँ। जय श्री राधे।